हलो दोस्तों कैसे हो मैं हूँ अश्वीन और स्वाग है आप सब का इंदी चेस वीडियो में दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको जादूगर की एक खुबसूरत गेम दिखाने वाला हूँ जो कि उन्होंने 1950 में के लिए थी जहां पर उनके उक्षण थे लेवरी ने को और लेवरी ने को के ऊपर कोई जादा इंफोर्मेशन नहीं है मैंने जो है उनकी गेम डूनने की ट्राइ की उनकी एक ही गेम अवेलेबल है वो भी ताल के सामने की जो मैं आज आज आपको दिखा रहा हूँ इस पर्टिकुलर गेम में लेवरी ने को के वाइड पीसिस सेंटर पर टेग जो नाइट टू सी थ्री एंड नाव दिख जबकि उधर जो है एफाइम में हो है और गेम कुछ इस तरह से कंटीनी होती है नाइट टू बीफाइब और यहाँ पोजिशनल थ्रेट है नाइट टू दिख की तो दिख जो है फुद ब्लेक खेलता है और नाइट टू बीफाइब और यहाँ पर यहाँ पर जो है वाइट कलता है नाइट टू और दिख जो अब देखे पोजिशनल थ्रेट है सिंपली बिशप कैप्चर एफशिक्स जहाँ पर स्टुक्चिर जो है थोड़ा बिगड़ेगा ब्लेक का बड़ बिशप जो है फिर और अब जो है यहाँ पर नाइट टू बीफ्री कहला गया है जबकि उधर माइन मूँ है नाइट टू एफ टू एफ तरी और हाँ नाइट टू बीफाइब का कोई पॉइंट यह नहीं है क्योंकि उसमें आप सिंप्ली अपने ओपनल को टेंपो दे रहे हो क्योंकि डीछि जो है दो चीजों से प्रोटेक्टेड है, यहां पर A6 करेगा, Black and then even B5 करेगा, जो सारी मूव उसे विट टेंपो मिल जाएगी, इसलिए, E5 के बाद में मूव है Nf3, जहां पर Black को H6 कहलना पड़ेगा, अगर Black H6 नहीं खेलता है, बिशप G5 आजाएगा, एन अगें जो है, नाइट को पीन करेगा, नाइट D5 कहलेगा, और एक पीस जो है, D5 स्कुर्ड पर रखेगा, जो कि हमारी गेम में चलते है, जहां पर E5 के बाद, यहां पर खेला गया, और नहीं नाइट F3, यहां पर खेला गया, Nb3, so, गेम में, बिशप टू E7 मिखल ताल ने खेला, और दोनों ने यहां पर एक शोर्ड कासल खेला, और अब किंग टू H1, so, वाइट का आइडिया काफी क्लियर है, कि वो F4 खेलना चाहता है, और यहां पर रुक की लाइन ओपन करके, मिखल ताल के किंग पर अटेक करना चाहता है, उसने किया भी है, बट देखते हैं, गेम में क्या हुए, यहां पर बिशप टू E6, मिखल ताल ने अपना लास्ट में और पीस निकाला, and now F4, so F4 मूँव जो है, more or less force करती है, आपको capture करने के लिए, अदर्वाइस F5 आजाएगा, और ज्यादा space जो है, वो white को मिल जाएगी, और वैसे भी capture जो करना अमर लिए अच्छा है, क्योंकि E5 स्क्वेर जो है, वो available हो जाएगा, black के pieces के लिए, specially bishop याद फिन नाइट के लिए, यहां पर bishop capture zone A4, white ने खिला, and now, computer suggests कर रहा है कि, white जो है, I mean, sorry, black जो है, अपना D6 pawn, जो कि weak pawn है, थोड़ा open file पर है, then उसको piece का support चाहिए, उसको जो है, वो remove कर सकता है, अपने open hand के strong pawn, center pawn के सामने exchange कर सकता है, with a D5, but मिखल ताल ने जो है, वो नहीं खिला, उन्होंने यहां पर खिल दिया, root 2, 3, 8, और शायद उनका point यह है, कि जब हमरा pawn E5 पर होता है, और उसके बाद अगर हम D5 खेलते हैं, तो वो थोड़ा ज़्यादा अच्छा रहता है, क्योंकि एक तो white pawn पूँच भी नहीं हो सकता, दूसरा जब exchange होगा, तब black pawn पूँच सेंटर में होगा, और उस तरह से black को जो है, वो middle game में थोड़ा initiative मिलेगा, but anyways, game में जो है, rook 2, c8 खेला गया, and now knight to d4, और यहाँ पर knight capture d4 खेलना जो है, ज़रूरी है, क्योंकि knight capture e6 and then bishop c4, जिसमें जो है, वो black को back foot पे जाना पड़ेगा, क्योंकि मिखल ताल ने खेला queen b6, और अब knight captures on e6, यहाँ पर white ने miss किया, क्योंकि f capture and then bishop on c4, और knight d8 जैसी passive move खेलनी पड़ेगी, और यहाँ पर आप देख सकते हो, क्योंकि white यहाँ पर driving seat पर है, but game में किया वा दोस्तों, queen b6, मिखल ताल ने तो miss किया, उसके opponent ने भी जो है, knight capture e6 miss किया, उन्होंने खेला knight captures on c6, but now pawn captures, और यहाँ पर आप चाहो, तो bishop captures on d6 खेल सकते हो, but then bishop captures, queen captures, and queen captures on b2, और यह game जो है, तीनों result के लिए open है, especially यहाँ पर black की queen काफी active है, खेलाल के लिए knight पर attack है, यहाँ पर c2 जो है, उसके भी attack है, so हम कहा सकते हैं, यहाँ पर थोड़ा सा बेटा रहे, but हमारी game में चलते है, यहाँ पर b captures on c6 ते बाद, मिखल ताल के opponent ने खेला, queen to d3, and now rook f2 d8, b3, so आपने b2 pawn को save किया, and now knight to d7, so basically knight d7 का idea यह है, कि हम यहाँ पर knight e5 खेलना चाहते है, यहाँ पर bishop f6 and bishop e5 करके, position improve करना चाहते है, यहाँ पर knight to a4 खेला गया, and now queen to a5, bishop to d2, and now queen to c7, और अब queen to g3 कहला गया, और अब मिखल ताल ने simply, अपना bishop improve किया with tempo, क्योंकि रूप पर attack है, now rook e2, d1, bishop to e5, और अब queen पर attack है, and now queen to f2, knight to f6, knight की position जो है, improve की, so यहाँ पर knight d7 का whole point यह था, कि वो अपना bishop की position जो है, वो improve करना चाहते है, but anyways, हमारी गेमें चलते है, जहाँ पर knight f6 के बाद, queen to h4 खेला गया, जहाँ पर, मिखल ताल ने खेला c5, और normally हम d5 pawn break अच्व करने की try करते है, so यहाँ पर c5 का reason क्या है, c5 का reason दोस्तों यह है, कि हम c5 to even c4 के लिए, I mean c5 to c4 के लिए चाहते हैं, और वहाँ पर queen side हम attack करना चाहते है, क्योंकि हमारा pieces का allocation जो है, वह queen side जादा है, और यहाँ पर c4 फुद white ने खेला, और black का idea स्टोप किया, और अब simply d5 पर उनकी knight के लिए काफी अच्छा है, वह might be knight c3 to knight d5 खेलना चाहेंगे, आगे चाहेंगे, यहाँ पर queen to c6 मिखल ताल ने खेला, जब कि उधर queen e7 वह खेल सकते थे, बट queen to c6 जो है, वह एतनी अच्छी move नहीं है, क्योंकि यहाँ पर white एक्चुली खेल सकता है, bishop to g5, और idea यहाँ पर क्या हो सकता है, दोस्तों कि even जो है, वह कुछ sacrifice के लिए भी जो है, वह white जा सकता है f6 पर, यहाँ पर वीडियो को पोस किजिए, सोचिए कि मिखल ताल क्या कर सकते है, आपको जो है, इस पोजिशन में पौन मिल रहा है, तोस्तों, यहाँ पर मिखल ताल ने कहल दिया, bishop क्याप्चर सोन c4, सिंपल है, क्योंकि यह पौन जो है, ओर लोडेड है, आपको c4 भी सेव करना था, और knight भी अगर आप जो है, यहाँ जो है, वो a2 दोनों जो है, अंदर एटेक है, सो के, बिशब क्याप्चर सोन c4 के बाद, मिखल ताल के ओपन ने खेला, रुक तू, रुक, स्वरी, रुक एफ तू एवन, और अब जो है, आपको जो है, बिशब क्याप्चर सोन c3, बिशब क्याप्चर सोन d5, और यहाँ पर बिशब क्याप्चर सोन c4, वो मिखल ताल के ओपन ने खेला, उन्होंने यहाँ पर थ्रेट दी है, वो ने खेल क्याप्चर सोन c7 की, और नाइट तू f8, यह आइडिया जो है, काफी अच्छा था, नाइट d7 to nate f8, रिजन है, कि आपकी नाइट on f6 को रिमूव किया जा सकता, बड़ नाइट f8 को रिमूव करना मुश्किल है, और साथ साथ नाइट जो है, अल्मोस अप जो है, कि इंको काफी अची तरह से डिफेंड कर सकती है, इसा नहीं है, कि यह 100% true है, बट यह जो है, वो काफी true है, जब भी आपकी नाइट f8 पर होती है, आप अल्मोस हर तरह का अटेक वो जो है, डिफेंड कर सकते हो, जैसे कि h7 गार्ड एड है, जी फाल पर कोई अटेक होता है, तो आप नाइट g6 से ब्लोक कर सकते हो, जो नाइट f8 के बाद गिम में खेला गया है, रूक e3, और बिशब टू f6, क्विन पर अटेक है, क्विन टू g4, और नाव c4, तो देखिए, मिखल ताल क्या चाहता है, कि उनके पीस को क्विन सैड ऐलोकेटेट तो वहां से काफी जल्दी एक्टिव हो, और हम बाद में वाइट पर काउटर अटेक कर सकते हैं, क्योंकि वाइट आइस्ता क्या कर रहा है कि अपने पीस को किंसाड लेता जा रहा है, अगर आप अपना counter play नहीं लेते हो, then क्या होगा, ओपनेंट simply उधर वो आपको king side beat कर देगा, so c4 and now root f3, so एक clear cut दोस्तों, जो है, indication है, कि white ने decide किया है, कि उसको queen side देखना ही नहीं है, queen side जो है, वो lost है, so अब अगर उसका attack जो है, successful रहता है, king side, then वो win होगा, otherwise वो loss हो जाएगा, यहाँ पर जो है, आप चाहो तो c3 खेल सकते हो, but मिखल ताल ने, वो knight to g6 खेला, और इस position में, अब खेला गया, rook captures on f6, and after g captures on f6, यहाँ पर, जो है, white के पास chance है, कि वो जो है, bishop captures on g6, and after h captures on g6, अब bishop c3 खेले, reason यह है, कि इस position में, bishop captures on, जो है, वो, I mean, sorry, bishop capture f6 की threat है, तो से अगर आप capture करते हो, then bishop capture f6, और rook को save नहीं किया जा सकता, अगर rook को save करते हो, then queen h3, और game जो फिनिश हो जाएगी, और यह best fighting chance था, white के पास, but rook capture f6 के बाद, upon capture f6, और अब जो है, यहाँ पर bishop captures on, जो है, g6 नहीं खेला गया, यहाँ खेला गया, queen f5, so यहाँ पर idea यह है, first of all, आप जो है, capture करना चाहते हो, and then bishop to h6 करना चाहते हो, यहाँ फिर bishop h6 पहले, और फिर capture करना चाहते हो, और checkmate करना चाहते हो, but यह plan जो है, वो इतना अच्छा नहीं है, यह तापी लंबा अप्लान है, और तब तब जो है, मिखेल ताल के pieces, simply defend में आ सकते है, via even c5, so यहाँ पर, c captures on b3 खेला गया, and now bishop to h6, with an idea of queen captures on h6, और यहाँ पर मिखेल ताल नहीं खेल दिया, queen to c4, idea है, कर आप capture करते हो, then queen to c3, जो है, वो वहाँ पर आ जाएगा, so h4, वो white ने खेला, so white का idea किया है, कि वो simply pawn push करना चाहते है, and then queen to g4, and checkmate कर देना चाहते है, यहाँ पर जो है, game, just finish है, पहले, मिखेल ताल ने खेला, rook to e1, और अब bishop पर take है, so इस position में, final गलती गरदी white ने, ने खेल दिया, rook to c1, और अब वीडियो को post किजिए, और सोची के किस तरह से, मिखेल ताल ने यहाँ पर finish किया होगा, बेड़ी दोस्तों, यहाँ पर, जादूगर ने कहला, queen captures on c1, queen का sacrifice, technically देखा जाए, तो आप इसको sacrifice नहीं बोल सके, क्योंकि उसके सामने जो उनको material भी मिल रहा है, और उनका queen जो है, next moon में promote भी हो रहा है, so after bishop captures, rook captures on c1, shake है, king to h2, और मिखल ताल ने जैसे ही, जो है, pawn captures होने, टुकेला यहाँ पर, मिखल ताल के open resignation दे दिया, क्योंकि next moon में, queen बन रही है, और गेम जो है, वो finish हो रही है, so दोस्तों कैसी लगी आपको जादूगर किये गेम और आज का वीडियो, I hope मेरा वीडियो और गेम दोनों ही आपको काफी पसंद आया होगा, पसंद आया है तो please इस चैनल को subscribe कीजे, वीडियो को लैट दीजे और आपनी कॉमेट देना बिल्कुल ना भूले, तनियवाद, चैहिन, बाबाई,